बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मायसेल्फ महनूर फातिमा। आज हम पढ़ेंगे pharmacology का unit 9 cardiovascular system part 2, जिसमें हम आज पढ़ेंगे anti hypertensive drugs and thrombolytic therapy. Thrombolytic therapy means कि जिन लोगों का खून आपने सुना होगा गाढ़ा होता है या जिनके क्लोट जल्दी हो जाता है ब्लड जो है, तो उसमें हम ब्लड थिनर्स यूज़ करते हैं, जैसे एस्प्रिन है, जैसे डिस्प्रिन कहते हैं, और इस तरह क्लोपिडोग्रेल है, तो वो वाली सारी मेडिसिन कैसे यूज़ होती हैं। तो हम जाते हैं इसके ऑब्जेक्टिव पे। सबसे पहले हम पढ़ेंगे discuss the main classes of drug that are use for treating AP angina pectoris. After then discuss the nursing responsibility for each class of drugs के नर्स का क्या काम है, फार्माकोलॉजिकल मैनेजमेंट ऑफ हाइपरटेंशन BP की, और हाइपरटेंसिव क्राइसिस अगर अनकंट्रोल्ड बीपी हो जाए उसमें नर्सिंग रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है, थ्रोम्बोलिटिक थेरेपी क्या है, उसकी डिफरेंट एक्शन और nursing responsibility for that therapy. सबसे पहले एंजाइना पेक्टोरिस होता क्या है? एंजाइना पेक्टोरिस और simply angina is the chest pain और discomfort due to some part of the heart doesn't get enough oxygen. Discomfort या चेस्ट पेन होती है जिसमें दिल को पूरी तरह खून नहीं मिल पाता, तो हार्ट जो होता है, हार्ट मसल्स को ब्लड हर वक्त चाहिए होता है, तो वो फिर डिस्कम्फर्ट हो जाता है पूरी ऑक्सीजन ना मिलने की वजह से, पूरा ब्लड ना मिलने की वजह से, और वो पेन को हम एंजाइना कहते हैं। इसकी कॉजेज क्या है? एथेरोस्क्लेरोसिस, मतलब आर्टरीज जो है वो हार्ड हो गई हैं या कोई ब्लड क्लोट है, ब्लड जो है वहाँ पे जल्दी जल्दी वहाँ पे ब्लड जम गया है तो वो रास्ता नहीं मिल रहा ब्लड को और पहुँचने का, थीरो में हार्टनिंग होने की वजह से पूरा जो ब्लड है अच्छी तरह वो वहाँ पे फ्लो नहीं कर पा रहा है। प्लाक है कोई आर्टरी में, मतलब फैट डिपॉजिट हो गई है तब नहीं आर्टरी को रास्ता मिल रहा है। वैसे ही पुअर ब्लड फ्लो है ड्यू टू हार्ट वाल्व, जिसकी वजह से रिगर्जिटेशन है आप लोगों की, कोई और इस तरह के इशू हैं। इसी तरह पंपिंग, जो lessened pumping of the heart muscles है कि मतलब पूरी तरह हार्ट मसल पंप नहीं कर पा रहा है। इसी तरह कोरोनरी आर्टरी स्पैज्म है कि आर्टरी जो है आपकी कोरोनरी आर्टरी स्पैज्म है कि आर्टरी पूरी तरह जैसे पेट में मरोड़ते हैं ना, आर्टरी भी इस तरह एन्यूरिज्म जिसे हम कहते हैं स्पैज्म हो चुका होता है। अब इसकी डिफरेंट टाइप्स हैं हमारे पास। स्टेबल एंजाइना हो सकता है, अनस्टेबल एंजाइना हो सकता है। स्टेबल एंजाइना क्या होता है कि मतलब एफर्ट एंजाइना, जब कोई कोई काम कर रहा है, फिजिकल एक्टिविटी कर रहा है, तो वो फिजिकल एक्टिविटी करने की वजह से या वो काम करने की वजह से उसके दिल को ज़्यादा डिमांड होगी और जैसे वो रेस्ट करेगा ठीक हो जाएगा, तो ये स्टेबल एंजाइना है। अनस्टेबल में क्या है कि वो रेस्ट भी करेगा तो उसके बावजूद वो ठीक नहीं होगा, उसे मेडिसिन की ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है, और अगर वो मेडिसिन नहीं लेता तो वो एमआई की तरफ लीड कर सकता है।
वेजोस्पेस्टिक एंजाइना में क्या होता है, जिसे हम वेरिएंट या प्रिंसमेटल भी कहते हैं, ये एंजाइना या ये एंजाइनल पेन या ये heart discomfort specially at night, mid night में होगा या अर्ली मॉर्निंग होगा, स्पेशली विद एक्सरसाइज, जब वो एक्सरसाइज करते हैं। मोस्ट कॉमन ज़्यादा वुमेन में है या फिर स्मोकर्स में है। और इसके लिए आपको नाइट्रेट्स या यानी कि वेजोडाइलेटर्स या कैल्शियम चैनल ब्लॉकर्स चाहिए ही होते हैं कि वो रिपोलराइज करें, मतलब कि हार्ट को स्टेबल कंडीशन की तरफ लेके जाएं और हार्ट को इतना ज़्यादा काम ना करना पड़े। माइक्रोवेस्कुलर एंजाइना क्या है, वो ये सब चीज़ें कि ब्लड क्लॉट है या हार्डनिंग है या स्पैज्म है, इन वजह से पूरा ब्लड नहीं पहुंच पा रहा है और आर्टरी जो है फ्लो कम होने की वजह से उसको चेस्ट पेन डेवलप हो गई है। ये भी एक्सर्शन की वजह से होता है। नाइट्रेट्स को लेस रिस्पॉन्स देते हैं और डिफिकल्ट हो जाता है कि ये एपिकार्डियल एंजाइना है या फिर माइक्रोवास्कुलर एंजाइना है। इसमें हम डिफरेंट ड्रग्स यूज करते हैं। Organic nitrates, nitrates as a vasodilators काम करते हैं। कैल्शियम चैनल जिसमें आगे नॉन डाईहाइड्रो है और डाईहाइड्रो है और बीटा ब्लॉकर्स जिसमें आपका प्रोप्रानोलोल है, टीनोलोल है, मेटोप्रोलोल है, ठीक है। ये आपकी कुछ ड्रग्स जिसमें आपके ऑर्गेनिक नाइट्रेट्स में आइसोसोर्बाइड जिसे आइसोकिट भी कहते हैं, ये मोस्ट कॉमन ड्रग्स है। नॉन में विरेम्पिल है और डाईहाइड्रीन में एम्लोडिपिन है, जो आपने क्लिनिकली बहुत ज़्यादा देखी है। तो ये क्लासिफिकेशन इंपॉर्टेंट है। अब इनका मैकेनिज्म ऑफ एक्शन और क्या है। अब नाइट्रेट्स कैसे काम करते हैं, डायलेट कर देते हैं, वेजोडाइलेटर्स हैं जो मैंने आपको भी बताया है, डायलेशन ऑफ ब्लड वेसल जिसकी वजह से प्री लोड और आफ्टर लोड मतलब हार्ट पे स्ट्रेस कम हो जाता है और ऑटोमेटिकली जो फ्लो है वो स्मूथ हो जाता है। लेकिन इसके साइड इफेक्ट्स क्या हैं कि ये हार्डिक कर सकती है, रिफ्लेक्स टैकीकार्डिया हो सकता है, टॉलरेंस डिपेंड हो जाए तो टॉलरेंस डेवलप हो सकती है और इसके साथ लार्ज डोजेस मेटा हेमोग्लोबिनिया के ब्लड के इशू कर सकती है। बीटा ब्लॉकर्स कैसे काम करते हैं, आपने पढ़ा था नेगेटिव क्रोनोट्रॉपिक है, मतलब कि हार्ट का रेट कम कर देते हैं और इस तरह जब रेट कम होता है तो ऑटोमेटिकली उन पे जो है स्ट्रेस कम हो जाता है। कैल्शियम चैनल ब्लॉकर्स अगेन ये भी नेगेटिव क्रोनोट्रॉपिक है, उसके साथ वेजोडाइलेटर एट अ टाइम, वो सिर्फ वेजोडाइलेटर है। अगर आपको डबल इफेक्ट चाहिए तो आप कैल्शियम चैनल ब्लॉकर्स यूज करते हो जिसमें आपको वेजोडाइलेटर के तौर पे भी वो काम देते हैं और नेगेटिव क्रोनोट्रॉपिक के तौर पे भी और पॉजिटिव क्रोनिक। लेकिन इससे क्या होता है कि आपको हाइपरटेंशन, ब्रेडिकार्डिया वगैरह डेवलप हो जाता है। इसके अलावा ट्रीटमेंट में क्या है, एंजाइना में आप पेशेंट को एस्प्रिन देते हो कि ब्लड क्लॉट ना हो, नाइट्रेट्स, बीटा ब्लॉकर, स्टैटिन्स के अगर वो फैट का है तो आप हाइपो जो हाइपर कोलेस्ट्रॉल लेवल्स है उसको डिक्रीज करते हो और साथ आप रोनालाजीन देते हो। ये एक एडजुवेंट थेरेपी है जो डायरेक्टली हार्ट पे काम नहीं करती, लेकिन समहाउ ये जैसे आपका आइसोकिट है डायरेक्टली बीपी के लिए नहीं है, लेकिन इनडायरेक्टली ऐसे ही रोनालाजीन भी आपकी इनडायरेक्टली काम करती है। अब इसमें नर्स के क्या है कि नर्स ने उन्हें बताना है कि ये एडमिनिस्ट्रेशन परफॉर्म, उसकी पूरी हिस्ट्री लेनी होती है, कंडीशन देखनी होती है, उसके वाइटल साइंस चेक करने होते हैं और ड्रग इंटरेक्शंस का ख्याल रखना होता है। अल्कोहल उसको कहना है साथ नहीं लेनी, हॉट बाथ्स नहीं लेने क्योंकि हॉट बाथ्स ऑलरेडी वेजोडाइलेशन कराते हैं तो ओवर वेजोडाइलेशन हो जाएगी, जिसकी वजह से पेशेंट को हाइपोटेंशन डेवलप हो सकती है। पेशेंट को आपने कहना है कि जब भी पोजीशन चेंज करे तो एकदम ना करे क्योंकि इसकी वजह से पोस्चरल हाइपोटेंशन होती है और पोस्चरल हाइपोटेंशन में बीपी एकदम ड्रॉप कर जाता है, पेशेंट चक्कर खा के गिर सकता है। इसके अलावा पेशेंट को बताना है कि अपना रिकॉर्ड्स मेंटेन रखने हैं, दवाइयाँ पता होनी चाहिए कितनी कब खानी है, क्या प्रेस्क्रिप्ट है, ओवर द काउंटर मेडिकेशन जो है उनको नहीं लेना है। जैसे आप लोगों की ये जितने भी ओवर द काउंटर मेडिसिन होते हैं जो हम अपनी मर्जी कहीं से भी खरीद सकते हैं, फिर जैसे पैनाडोल वगैरह है। आप लोगों ने फिर उसको बताना है कि इसके साइड इफेक्ट्स यही हैं कि ब्लड विजन हो सकती है, ड्राई माउथ हो सकता है, फेंटिंग एपिसोड हो सकते हैं और इस तरह की चीज़ें। अगर नाइट्रोग्लाइसराइड लेने हैं तो आपने पेशेंट को बताना है कि इसको सबलिंगुअली ज़बान के नीचे रखना है, इसे चबाना नहीं है या इसे हजम नहीं करना है। अगर पेशेंट को बर्निंग सेंसेशन होती है तो उसके बाद it's form with the S L form, तो ये तब होगी जब अगर पेशेंट इसको च्यू कर लेगा। इसके साथ आपने पेशेंट को साथ बताना है कि इसने रात के टाइम पे ये लेने हैं पेशेंट के nitrates at the first hint of angina. जैसे इंजाइना पेन हो तो आपने फ़ौरन सबसे पहले नाइट्रेट्स देने हैं। अगर इसके बाद भी चेस्ट पेन हो तो आपने पेशेंट को should be lying down to prevent के पेशेंट की हार्ट डिमांड कम करनी है, पेशेंट के वाइटल साइन मॉनिटर करने हैं। और इसके साथ बीटा ब्लॉकर्स ले रहा है तो पेशेंट का ना एकदम नहीं छोड़ने, टेपर ऑफ करने हैं क्योंकि अगर एकदम छोड़ेगा तो वो उसको इमीडिएट रिलीफ करने के बजाय एडवर्स इफेक्ट देगा। और ये हमारे पास हाइपरटेंशन है। हाइपरटेंशन की मेन क्लासिफिकेशन अगर आपको आती है कि हाइपरटेंशन की लिखे तो आप उसमें आपने डायूरेटिक्स जो आप फिरोजामाइड लेसिक्स कहते हैं, उसके बाद renin angiotensin inhibitors. Renin basically एक केमिकल है जो आपके लंग्स से रिलीज होता है और ये आपके एल्डोस्टेरोन हार्मोन के साथ मिलकर काम करता है कि एंजियोटेंसिन एंजाइम को कन्वर्ट करवाता है वन से टू में ताकि बीपी कंट्रोल हो, तो बीपी बढ़े। तो रेनिन एंजियोटेंसिन इनहिबिटर देने हैं कि बीपी अगर बढ़ रहा है तो वो डायरेक्ट रास मैकेनिज्म को ब्लॉक कर देता है। सिम्पैथोमिमेटिक, सिम्पैथोमिमेटिक मैंने आपको बताया था कि जो आपकी बॉडी को एक्टिवेट करते हैं, जैसे बीपी बढ़ाते हैं तो वो वाले ब्लॉकर्स आपने देने हैं, वेजोडाइलेटर्स देने हैं और साथ कैल्शियम चैनल ब्लॉकर्स। ये आपकी मेन क्लासिफिकेशन में एक दो तीन चार पांच क्लासेस आती हैं, आपने ये मेन याद करनी है। और अगर आप फर्दर डिटेल करना चाहते हो तो that's very well and good कि आप उसमें फर्दर डायूरेटिक्स में थायाजाइड, पोटाशियम, लेकिन वो क्वेश्चन ये भी दे सकते हैं कि write the classification of diuretics, तो तब आपको ये आनी चाहिए कि डायूरेटिक्स की फर्दर तीन क्लासिफिकेशन है, पोटाशियम स्पेयरिंग, हाई सीलिंग और थायाजाइड। इसी तरह आप लोगों की सिम्पैथोमिमेटिक में फर्दर क्लासिफिकेशन है बीटा एड्रीनर्जिक, मतलब कि जो बीटा पे काम करते हैं, और अल्फा बीटा एड्रीनर्जिक ब्लॉकर, ठीक है। तो ये आपको फर्दर अगर वो पूछते हैं, इसी तरह वो पूछते हैं RAAS write the classification of renin angiotensin system inhibitors, तो उसमें फर्दर तीन है, डायरेक्ट रेनिन इनहिबिटर्स होते हैं, एंजियोटेंसिन रिसेप्टर ब्लॉकर्स होते हैं या एंजियोटेंसिन कन्वर्टर एंजाइम ब्लॉकर्स होते हैं। इसी तरह वो कैल्शियम की पूछ सकते हैं, या तो आप फिनाइल अल्काइल लिखेंगे, बेंजो या डाईहाइड्रो या नॉन, इन दोनों को नॉन डाईहाइड्रो भी कहते हैं, ठीक है। वेजोडाइलेटर की फर्दर आर्टीरियल डायलेटर भी हैं, आर्टीरियल प्लस वीनो डायलेटर्स भी हैं। तो ये फर्दर क्लासिफिकेशन नहीं तो अगर वो ओवरऑल पूछ तो आप सिंपल डायूरेटिक्स में दो तीन नाम आप क्लोरोथाइलिडीन, फ्रेजामाइड, स्पाइरोनोलैक्टोन लिख सकते हैं, लेकिन अगर वो सिंपल पूछेंगे तो अगेन I repeat के आपने ये फर्दर क्लासिफिकेशंस लिखनी है। बीटा एड्रीनर्जिक में आपके वही आ जाते हैं, प्रोप्रो, मीटो, एटिनोलोल। अल्फा बीटा ब्लॉकर्स में ब्लॉकर्स हैं, ये ब्लॉकर्स हैं और ये बीटा है, ये अल्फा बीटा मतलब कि आपके अल्फा को भी ब्लॉक करेंगे और बीटा को भी। अभी मैं आपको आगे बताती हूँ कि अल्फा बीटा और बीटा क्या होता है। उसमें लबीटा है, सेंट्रल में आपके क्लोनिडीन है, प्रेजोसिन है, ये सब ड्रग्स आपके ए आर बीज में एंजियोटेंसिन रिसेप्टर ब्लॉकर्स में लोसार्टन, वेलसार्टन है, एसी में कैप्टोप्रिल जिसे कैपोटिन भी कहते हैं, लिजेनोप्रिल भी है, कैल्शियम में विरेम्पल टियल्जम, ये वही जो आपने कार्डियक में पढ़ी, अगेन वही जो कार्डियम में पढ़ी आपने, नाइट्रोप्रोसाइड है, हाइड्रोलाजीन वगैरह है। ये इनके मैकेनिज्म ऑफ एक्शंस हैं कि एसी क्या करते हैं, ये एसी एंजियोटेंसिन कन्वर्टिंग एंजाइम को इनहिबिट कर देते हैं। जब वो इनहिबिट होता है तो ऑटोमेटिकली सिस्टेमिक वॉल्यूम डाउन हो जाता है, आपका बीपी ठीक हो जाता है। इसी तरह आपके एंजियोटेंसिन रिसेप्टर ब्लॉकर्स क्या करते हैं कि वो एंजियोटेंसिन वन को टू में कन्वर्ट नहीं और ब्लॉक कर देते हैं एंजियोटेंसिन टू रिसेप्टर को, मतलब एंजियोटेंसिन वन बन गया तो जब टू के पास जाएगा तो वो रिसेप्टर्स को एक्शन ही नहीं करने देंगे। अल्फा ब्लॉकर्स अल्फा को ब्लॉक करते हैं, बीटा बीटा को ब्लॉक करते हैं, कैल्शियम जो है रिपोलराइजेशन को शॉर्टन करता है, डायूरेटिक डायूरेसिस किडनी से एक्सक्रीशन ज्यादा कराता है तो बीपी कंट्रोल रहता है। ये कुछ हिंट है याद करने के लिए कि एसीई में सारे वो ड्रग्स आएंगे जिनके एंड पे प्रिल आता है, जैसे लिजिनोप्रिल, एनालप्रिल, कैप्टोप्रिल। एआरबीज के सार्टन आते हैं जैसे लो सार्टन, वेल सार्टन। अल्फा के एंड पे ओजिन आता है जैसे डेक्सोसिन, ट्रेजोसिन। बीटा के एंड पे लोल आता है जैसे मेटा, लबीटालोल। कैल्शियम में डिपीन आता है, एम्लोडिपिन, निकार्डिपिन, और डायूरेटिक एंड पे फिरोजामाइड वगैरह एटसेट्रा, इस तरह की चीजें आती हैं। अब आपने फार्माकोलॉजिकली मैनेज करना था, वो थी आपकी हाइपरटेंशन की, और ये है क्राइसिस की कि अगर इमरजेंसी आ गई, आपने वैसे आप देखते हो ना कि आपको बीपी बहुत हाई हो रहा है तो आप पेशेंट को लिबिटालोल भी लगाते हो, हाइड्रिलाजीन भी लगाते हो, और साथ आइसोसॉर्बाइड जिसे हम नाइट्रोजन ग्लिसरीन या नाइट्रोप्रोसाइड भी कहते हैं। तो ये आपकी इमरजेंसी ड्रग है, इमरजेंसी हाइपरटेंसिव क्राइसिस में यूज होते हैं। तो ये क्लासिफिकेशन अलग है, वो अलग, ये उनमें से ही निकाले हुए ड्रग्स हैं। जैसे इसमोस में था ना, इनेला प्रीलेट भी था, लेबिटो भी था, निकार्डिपिन भी था। तो ये आपके इमरजेंसी के जब बीपी कंट्रोल ना हो रहा हो। ये क्या है कि does the patient have symptoms I acute and organ dysfunction, अगर है तो फिर आप ये चीजें करोगे कि उनको नाइट्रो भी दोगे, बीटा ब्लॉकर भी दोगे, नाइट्रोग्लाइसराइड भी दोगे, निकार्डी। अगर नहीं है तो फिर ये अचानक एक्यूट किसी प्रॉब्लम या कंजेस्टिव हार्ट प्रॉब्लम से है, ठीक हो गया है। अगर नहीं ठीक हुआ है तो आप इस तरफ जाओगे, अगर ठीक हो गया तो फिर आप करंट बीपी वगैरह चेक करोगे और उसे घर भेज दोगे। अगर नहीं तो आप फिर आईवी लेबेटालोल हाइड्रालाज़ीन मेटो दोगे, इमरजेंसी इसको केयर देंगे। तो नर्सिंग रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है कि आपने एकदम मेडिसिन उनकी एब्रप्टली नहीं रोकनी क्योंकि वो हाइपरटेंसिव रिएक्शन करेगी। डबल अगर मिस डोज हो गया डबल नहीं करना, आपने फ़ौरन अपने उसको बताना है जो भी आपका फिजिशियन कंसर्न है। और जब भी आप वो लेते हो डाइट तो, तो आपके डायूरेटिक वजह से पोटेशियम चेंजेस आती हैं, मतलब पोटेशियम कम होता है, तो आपने साथ हाई पोटेशियम डाइट देनी है। उनको हॉट बाथ नहीं लेने देने, क्यों? क्योंकि हॉट बाथ से वेजोडाइलेशन होगी और इस तरह और बीपी लो हो सकता है। पेशेंट को आपने बताना है कि न्यूमेरिकल वैल्यू के बीपी नॉर्मल कितना होता है और अगर बढ़े तो आपने फ़ौरन बताना है। Inform the client that the hypertension usually asymptomatic होती है, पहले शुरू शुरू में पता नहीं चलता, जब ज़्यादा होती है तो उसके साइन सिम्टम्स बताने हैं, उनको बताना है कि फॉलोअप बहुत ज़रूरी है। आप will not care, ये पूरी उम्र का इलाज इससे नहीं होगा, लेकिन ये आपको सारी उम्र दवाई खाते रहेंगे तो ठीक रहेंगे, अगर छोड़ देंगे तो ठीक नहीं रहेंगे। आपने उनको दवाइयों के नाम बताने हैं, डोज बताने हैं अकॉर्डिंग टू their prescription. ये आपके पास है थ्रोम्बोलिटिक थेरेपी। थ्रोम्बोलिटिक थेरेपी में बेसिक तीन चीजें आती हैं। जब हम थ्रोम्बोलिटिक उसमें आती हैं आपके एंटीकोएगुलेंट्स, आपके थ्रोम्बोलिटिक ड्रग्स और एंटीप्लेटलेट्स। जब वर्ड यूज होगा थ्रोम्बोलिटिक थेरेपी तो उसमें आपने तीन क्लासिफिकेशन लिखनी है, anticoagulants, thrombolytic drugs and antiplatelets. ये तीनों थ्रोम्बोलिटिक थेरेपी की क्लासिफिकेशन है। लेकिन अगर वो एंटीकोएगुलेंट की पूछते हैं तो आपने फर्दर के पेरेंटल भी होते हैं जो हम आईवी में देते हैं, ओरल भी हम आईवी में या आपके सबकट हेपरिन देते हैं, लो मॉलिक्यूलर वेट हेपरिन देते हैं। इसी तरह आपकी हम लोग आर्गाट्रोबन यूज़ करते हैं। ओरल में आप लोगों की मोस्ट कॉमन जो है वो हम लोग यूज़ करते हैं वारफरिन सोडियम यूज़ करते हैं, एसानो क्यूमरोल यूज़ करते हैं। इस तरह आपकी रेवेक्सो जो आपके अकॉर्डिंगली काम करते हैं। ये डायरेक्ट थ्रोम्बिन को इनहिबिट करते हैं। थ्रोम्बिन क्या होता है? क्लोट, जो खून का एक क्लोट, जैसे आपको कभी ब्लीडिंग हो तो उसमें आप क्लोट देखें ना तो ये क्लोट को डायरेक्ट बनने नहीं देते, ये वो है। और ये क्या है कि जो क्लोट जिन फैक्टर्स के थ्रू बनता है, जैसे टेन ए फैक्टर चाहिए होता है बनाने के लिए, ये उसको ब्लॉक करता है, तो अकॉर्डिंगली आप यूज करते हैं। कोएगुलेंट्स वो होते हैं उनके मरीजों के लिए यूज होते हैं जो मरीजों को होमोफीलिया की बीमारी हो, जिनका खून पतला हो, तो उनमें आप लोग विटामिन के और ये वो चीजें यूज करते हैं। थ्रोम्बोलिटिक में आपके पास दो टाइप्स आ जाती हैं, नॉन फिब्रिन स्पेसिफिक और फिब्रिन। मतलब कि बेसिकली आपका क्लोट जो होता है ना, अगर आप डीप माइक्रोस्कोप में देखें तो एक एक धागे से मिलके बना होता है। तो जो फिब्रिन स्पेसिफिक होंगे उसमें आप यूज करते हो एल्टीप्लेज यूज करते हो और टेनेक्टेप्लेस यूज करते हो, और नॉन फिब्रिन में एक्स के इंजेक्शन जो मोस्ट कॉमन है और आपका यूरोकाइनेस। इनके मैकेनिज्म हम आगे पढ़ेंगे। ये आप लोगों की आगे है एंटीप्लेटलेट्स, जिसमें कॉक्स इनहिबिटर के आप डिस्प्रिन देते हो वो कैसे काम करती है, पी टू वाई ट्वेल्व मतलब कि आपके एडिनोसिन फॉस्फेट रिसेप्टर को ब्लॉक करके कैसे कौन कौन से है, जिसमें आपके रिवर्सिबल इरिवर्सिबल फर्दर है, जिसमें टीकाग्रेरोल है, टिक्लोपिडीन है, और इसके ये आपके ग्लाइकोफॉस्फेट टू बी और थ्री ए इनहिबिटर्स हैं, जिसमें फर्दर एब्सिक्सिमैब है और आपकी टीरोफाइबिन है। और फॉस्फोडाइस्टर मतलब ये सारे क्या हैं, इंजाइम्स हैं जो आपके क्लोटिंग में प्लेटलेट्स बनाने में हेल्प आउट करते हैं कि उनको ब्लॉक करके अपना मैकेनिज्म ऑफ एक्शन करते हैं। अब आपके टू क्लासेस हैं जिसमें पहली एंटी प्लेटलेट्स है, प्रिवेंट द प्लेटलेट को इकट्ठे नहीं होने देते, क्लम्प मतलब इकट्ठे कैस्केड नहीं बनने देते और क्लोट की फर्दर ग्रोइंग नहीं होने देती। एस्पिरिन क्या करती है, कॉक्स इनहिबिटर, कॉक्स वन को ब्लॉक करती है। कॉक्स वन क्या है, साइक्लोऑक्सीजनेज एंजाइम को इनहिबिट कर देती है कि जब वो होगा नहीं तो आगे फर्दर प्लेटलेट्स इकट्ठे नहीं होंगे। आगे और ड्रग्स, उसके बाद आपके थाइनोपायरिडीन है जिसमें क्लोपिडोग्रेल मोस्ट कॉमन है। ये भी क्या करती है, पी टू वाई ट्वेल्व को, जो मतलब कि आपके एडिनोसिन फास्फेट, एडिनोसिन डाइफॉस्फेट ग्रुप्स को कन्वर्जन को जो है ब्लॉक कर देती है और आपके जो ड्रग है वो अगेन प्लेटलेट्स नहीं बन पाते। ग्लाइकोफॉस्फेट क्या करती है, वो आपकी सेल मेम्ब्रेन के ऊपर ही गार्ड बैठा होता है तो वो क्या करती है, रिसेप्टर को ही एक्सेप्ट नहीं करती है। रिसेप्टर ही नहीं आएंगे तो ऑटोमेटिकली आगे फर्दर मैकेनिज्म नहीं होगा। आपके यूरो स्टेप्टो क्या करते हैं, जब आपके प्लेटलेट्स ने कुछ एक्टिविटी करनी होती है तो वो केमिकल को दूसरे दूसरे सिंगल से सिंगल यूनिट में कन्वर्ट करते हैं। तो यूरो स्टेप्टो क्या करता है कि प्लाज्मिनोजन एक एक्टिवेटर है जो प्लेटलेट्स को बनाता है, इकट्ठा करता है। तो यूरोकाइनेज उस प्लाज्मिनोजन को एक्टिव ही नहीं होने देता, इनहिबिट कर देता है कि वो प्लाज्मिन में कन्वर्ट ही ना हो। जब प्लाज्मिन में कन्वर्ट नहीं होगा तो फिब्रिन ही नहीं बनेंगे, फिब्रिन नहीं बनेगा तो क्लॉट ही नहीं बनेगा। मतलब जब छोटे छोटे वो छोटे छोटे क्लॉट्स इकट्ठे ही नहीं होंगे तो एक बड़ा क्लॉट बनेगा ही नहीं। तो यूरोकाइनेज क्या करता है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये आ भी सकता है आपके पास कि प्लाज्मिनोजन को प्लाज्मिन में कन्वर्ट नहीं होता, प्लाज्मिन एंजाइम है जो फिब्रिनोजन को फिब्रिन में कन्वर्ट करता है। जब फिब्रिन में कन्वर्ट नहीं होगा तो आपका फिर क्या नाम कहते हैं, ब्लड क्लॉट ही नहीं बनेगा। इसी तरह आपके कोएगुलेंट्स हैं, कोएगुलेंट्स कैसे काम करते हैं, जो आपके प्लेटलेट्स हैं वो आपकी टिश्यू स्पेसेस में काम करते हैं, ये टिश्यू में फैक्टर आ रहे हैं। अब आपकी क्या नाम कहते हैं, एंटीकोएगुलेंट्स कैसे काम करते हैं कि ये जो आपकी चोट लग गई, कट लग गया, खून निकल गया, उस खून में वेन के अंदर से निकला तो वहां पे एक पाथवे होता है इंट्रिंसिक, एक होता है एक्सट्रिंसिक। वेन के अंदर से खून निकला है तो वेन के अंदर से जैसे खून निकलेगा साथ केमिकल्स भी निकलेंगे, जिसमें फैक्टर ट्वेल्व है, फैक्टर ट्वेल्व ए है, फैक्टर आपका नाइन ए है, फैक्टर एट है, फैक्टर एट ए है। अब इंट्रिंसिक पाथवे क्या होता है, जैसे ही कट लगा वेन के अंदर, वेन के अंदर से ये एट, ट्वेल्व और नाइन बाहर आ गए तो, और जैसे एक्सट्रिंसिक तो पास वाले टिश्यू को भी पता चला कि ब्लड निकला तो टिश्यू के फैक्टर भी एक्टिव हो गए, जिसमें आपका मोस्ट कॉमन फैक्टर थ्री और फैक्टर सेवन है। Factor twelve, factor nine, factor eight आपका इंट्रिंसिक का है, फैक्टर सेवन एंड फैक्टर आपका जो थ्री है वो एक्सट्रिंसिक है, टिश्यू स्पेसिस से निकले हैं। अब ये सारे मिलके क्या करते हैं, उस ब्लड को जमाने लग जाते हैं। देखिए ना, चोट लगने के बाद ऊपर एक छिलका सा बन जाता है, वो कैसे बनता है, वो इन फैक्टर्स के थ्रू बनता है। तो ये क्या करते हैं, कोएगुलेंट्स इन फैक्टर्स को ही ब्लॉक कर देते हैं, उसको फैक्टर थ्री को आने ही नहीं देते, पाथवे ब्लॉक, तो फर्दर वो फिब्रिन में थ्रोम्बिन में कन्वर्शन ही नहीं होती, थ्रोम्बिन कन्वर्ट होता है आगे फर्दर फिब्रिन में और वो थ्रोम्बस बनवाता है। तो ये क्या ड्रग्स करते हैं कि ये इस थ्रोम्बिन को बनने ही नहीं देते। ये जो आपका एंटी थ्रोम्बिन थ्री आया है, फैक्टर थ्री आया है, ये इसको ब्लॉक कर देते हैं। जब ये ब्लॉक होता है तो आपका थ्रोम्बस फॉर्मेशन नहीं होती है। उसमें था प्लेटलेट्स को नहीं बनने देते और इसमें ये क्या है कि क्लॉट को नहीं बनने देते। तो ये आपका एक कोएगुलेंट्स का मैकेनिज्म है। एडमिनिस्ट्रेशन थेरेपी क्या है कि आपने स्किन के उनकी, क्योंकि पहले आप उनको थिनर दे रहे हो ना, ब्लड थिन हो गया तो आपको क्या होगा, उनको बार बार ब्रूजेज हो सकते हैं, तो आपने उनको बार बार इंजेक्शन नहीं लगाने, पंक्चर नहीं करनी, वो साइड मस्कुलर इंजेक्शन नहीं लगाने, आपने बार बार सैम्पलिंग के लिए करनी, आपने एक आईवी करनी है उससे आपने सैंपल ड्रॉ करना है। इसी तरह आपने पेशेंट को बहुत ज़ोर से ब्लड कफ नहीं बांधना क्योंकि वहाँ पे कफ बांधने की वजह से उसको पेन हो सकती है। एलर्जिक रिएक्शंस का ख्याल रखना है, उनकी ईसीजीज का ख्याल रखना है, ब्लीडिंग के साइन सिम्टम्स का ख्याल रखना है, उनके आपने एच बी लेवल्स चेक करवाने हैं, उनको ट्रीट में जब ब्लीडिंग अगर स्टार्ट हो गया फ़ौरन आपने जो है वो क्या नाम कहते हैं उस पर प्रेशर अप्लाई करना और ब्लीडिंग को रोकने की कोशिश करनी है। माइनर है तो उसको मॉनिटर करना है कि बढ़े ना, बेड रेस्ट पेशेंट को देना है, उसके वाइटल करने है, उसकी क्लोटिंग प्रोफाइल रिपीट करवानी है, एबीजीज करने हैं और कॉन्ट्रा इंडिकेशंस का ख्याल रखना है कि पहले उसको कोई हीमोफीलिया वगैरह तो नहीं है, उसको स्ट्रोक की हिस्ट्री तो नहीं है, उसको पेप्टिक अल्सर डिजीज तो नहीं है, स्टमक में अल्सर्स तो नहीं है, या कोई रिसेंटली उसको सर्जरी हुई हो, ट्रॉमा हुआ, तो क्योंकि ये चीज़ें मजीद ब्लीडिंग बढ़ा सकती हैं, तो आपने इन चीज़ों का ख्याल रखना है। तो इनमें हमने पढ़ी सबसे पहले अपनी कि आपके इंजाइना क्या होता है, इंजाइनल ड्रग्स क्या होते हैं, नर्सिंग इंटरवेंशंस क्या है, हाइपरटेंशन को फार्माकोलॉजिकली कैसे मैनेज करते हैं, क्राइसिस को कैसे मैनेज करते हैं, उसमें नर्स ने क्या क्या देखना है, फिर थ्रोम्बोलिटिक थेरेपी क्या होती है, उसमें एंटीकोएगुलेंट्स, थ्रोम्बोलिटिक ड्रग्स, एंटीप्लेटलेट्स, फिर उनके मैकेनिज्म्स और एंड पे नर्सिंग केयर। होप सो आपको समझ आई होगी। अगर कोई भी प्रॉब्लम कुछ भी आप पूछ सकते हैं। Thank you.